कोई तुक नहीं था। अब जब कभी भी मेरे हिसाब से du से लाख गुना अच्छा बोलूँगा सीबीएसई वाले एटलीस्ट ये तो पहले बता के चलते हैं कि भाई बच्चों से हम पेपर आप बनाइए, बहुत मुश्किल पेपर बनाइए, कोई नहीं रोक रहा, जितने मुश्किल बना सकते हैं बनाइए, बच्चा उसके हिसाब से ही तैयारी करेगा, लेकिन पहले एटलीस्ट बता दीजिए हम ये कोर फील्ड पूछेंगे, ये ये पूछेंगे, ये पूछेंगे। आप लोगों का जो सिलेबस होता है, इंडेक्स होता है, बस बोल दे तो ए एस फोर्टीन पूछेंगे, उसका बताइए तो क्या पूछेंगे। आज के पेपर में भी गलती कर रखी थी इन्होंने, पेपर में तो इतनी सारी गलतियां करते हैं ना जिसकी कोई लिमिट नहीं है। सीबीएसई में एक एरर आता है ना तो पूरे इंडिया में पता चल जाता है। आज के पेपर में गलती क्या करा था कॉस्ट के पेपर में, पहले और दूसरे क्वेश्चन में से कोई एक करें, ऐसा कभी होता ही नहीं है। मतलब पहले क्वेश्चन में चार चॉइस, दूसरे क्वेश्चन में भी चार चॉइस, बोल रहे हैं दोनों में से कोई एक करें, और वो गलत था, मिसप्रिंट था वो। काफी बच्चे इस वजह से ना चार क्वेश्चन करके आ गए आज के पेपर में कि पांच करने थे, जबकि उनको बोले थे चार करने, हमने तो चार ही किए, जबकि पेपर इतना आसान आया था, बच्चे कर सकते थे। कई जगह पे पर मंथ नहीं लिखा, कई जगह पे अमाउंट नहीं लिखा, तो गलतियों का तो बेमिसाल कर रखा था आज के पेपर में। इवनिंग वाला पेपर अभी देखा नहीं है मैंने, अभी देखूंगा। कहता है तनिष्का तुषार लिमिटेड इंफॉर्मेशन मार्च, ठीक है सर। इक्विटी है, प्रेफरेंस, प्रेफरेंस शेयर है, क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव का मतलब इंटरेस्ट देना होता है, प्रॉफिट एंड लॉस है। अब ये डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस का मतलब साहब ये क्या है, लॉस, तो यहाँ भी माइनस तो लगा देते। डेबिट बैलेंस है तो मतलब लॉस है। First debenture, second debenture, debenture का नाम है, डिबेंचर इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग है, ट्रेड क्रेडिटर और plant and machinery. Dividend of preference share arrear for three year, तीन साल के प्रेफरेंस शेयर हमने एरियर कर दिए, तो वैसे भी बैलेंस शीट, अब पहली बात ये जो इंफॉर्मेशन दे रखा है क्या ये एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट है? नहीं बताया क्वेश्चन में। भाई साहब बताओ तो कम से कम कि ये एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट है या नहीं है। हम कैसे माने कि ये हमारा मेन पार्ट है या नहीं, बस आपने नोट में दे दिया, ये कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी भी है या नहीं है। यहाँ पे लिखने का मतलब तो साफ ये लग रहा है कि ये कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है, तो ऊपर क्वेश्चन में एक सबसे पहले भैया यहाँ पे लिखना चाहिए कि ये एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट है, सिंपल सी बात है, ये लिखना चाहिए था ताकि बच्चों को पता चले कि ये कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है। अब हम कैसे माने प्रेफरेंशियल बैलेंस शीट के अंदर दे रखा था नहीं दे रखा था। चलिए बहुत सारी चीजें इस पेपर में जो था ना पिछले पेपर में, मैं कहूंगा कि वो था कि अजम्पशन मान लो, मान लो, सोच लो ऐसा होगा और आंसर भी वैसा ही निकाल के कर लो। Dividend on preference share are arrear for three year, तीन साल का प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड था, तीन साल का प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड एरियर था सर, एरियर। अगर तीन साल का प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड एरियर है तो मान लेते हैं कि ये बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट है और उसको हमने क्या कर दिया, मतलब दे रखा है अभी सिर्फ एरियर है। Okay, the following such internal reconstruction was approved by, आपका कोर्ट ने अप्रूव्ड कर दिया, इंप्लीमेंटेड हो गया है। पहला point, all equity share convert into the same number of equity share five rupees each पांच रुपए का एक, ढाई रुपए पेड अप। कहा गया similar number of equity share में कन्वर्ट कर दीजिए, लेकिन जो आपने पांच रुपए दे रखे थे ना, हम मान लेंगे कि आपने कितने दिए, टू पॉइंट फाइव ही दिए हैं सिर्फ। तो साहब यहां पे इक्विटी शेयर कितने हैं, दो हजार लाख है, यानी दो सौ लाख इक्विटी शेयर है। तो अगर मैं इक्विटी शेयर की बात करूं ना, इक्विटी शेयर कैपिटल कितने हैं, नंबर की बात कर रहा हूं, दो सौ लाख है, दस रुपए का एक था ना। बोला इसको किसमें कन्वर्ट कर दो, पांच में। तो भैया पांच में कन्वर्ट करने का मतलब हमारा ये था दस रुपए का, तो दो हजार था, इसको पांच से डिवाइड कर दे तो पांच में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी चार सौ लाख नंबर आ गए, समझे, चार सौ लाख नंबर आ गया। बोला गया कि नहीं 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 नहीं, अब इसे मान लो आपने ढाई दिए, ढाई आपसे बाद में ले लेंगे, तो इसका मतलब हमारा ढाई का फायदा हो गया, क्योंकि ये पांच के हिसाब से था, ढाई का फायदा हो गया। अरे सीधी सी बात है, देखिए समझिए क्या कहा गया है कि आपके जितने भी इक्विटी शेयर थे दो हज़ार लाख, सबसे पहले तो उसे तोड़ दो, जैसे बोले थे ना छोटे टुकड़े में कर दो, उसे कन्वर्ट किस में कर दो, पांच रुपए में। तो पहले मैं कन्वर्जन कर देता हूं, चलो पहले मैं conversion step by step entry करते हैं। मैंने करा equity share capital account debit, कौन से वाला, ओल्ड वाला, कितने का, दो हजार लाख। अब इसे कन्वर्ट करेंगे न्यू इक्विटी शेयर में, नंबर सेम रहे, नंबर को कितने में कर दिया, कह रहा है कि इतने में करो, नंबर सेम रहेगा, नंबर में चेंजेस नहीं कहा है, कहता है सेम नंबर रहेगा, ओके। और लेकिन सेम नंबर आ, कहता है कि convert into the same number of equity share of पांच रुपए ईच, कितने का कर दो, पांच रुपए का एक कर दो, नंबर सेम रखो। पहले कितना नंबर था हमारा, दो सौ लाख था, अब भी नंबर सेम रखो, लेकिन इसको कितने का कर दो, पांच का कर दो, तो इट मीन्स कितने का हो गया ये, हजार लाख का हो गया, समझे। और अब जो बैलेंस हुआ उसे कहां डाल दो, रिकंस्ट्रक्शन में हजार लाख। अभी पूरी एंट्री नहीं करी मैंने, तोड़ तोड़ के कर रहा हूं, एक पार्ट किया, पहले इसको समझो, इसमें कोई दिक्कत? सर अगर क्वेश्चन में गलती होती है तो उसका जीरो मार्क्स मिलता है। क्वेश्चन में गलती होगी तो भैया वो तो du वाले जाने कितने नंबर देंगे। वैसे मार्क्स तो देते हैं, कहते हैं, पिछली बार बहुत बच्चे पास हुए थे, ऐसा नहीं है कि नहीं हुए थे, जो क्वेश्चंस के अंदर थोड़ी बहुत डिफिकल्टीज लगी, बहुत बच्चे पास हुए थे, ऐसा कहीं नहीं हुए थे। पहले आप यहां देखिए, सामने देखिए, सामने सामने सामने, अभी ये एंट्री पूरी नहीं हुई, एक एंट्री और करूंगा, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब रिकंस्ट्रक्शन में कितना चला गया, हजार। अब बोलता है भैया तुम्हारा ये न्यू वाला शेयर है ना, ये पांच रुपए था, अब इसको ढाई कर दो, तो ओके सर, अब मैंने फिर से कर दिया, आपका न्यू वाला इक्विटी शेयर को खत्म किया, कितना, एक हजार लाख था, अब इसको मैं ढाई कर दूंगा तो अगेन न्यू वाला शेयर बन जाएगा ये, कितने का ढाई करूंगा अगर, नंबर कितने थे दो सौ, और इसको बोला ढाई कर दो तो कितने आ जाएंगे पांच सौ, पांच सौ लाख, और टू रिकंस्ट्रक्शन में कितना चला जाएगा, अगेन रिकंस्ट्रक्शन में चला जाएगा पांच सौ। तो अल्टीमेटली आप नेट एंट्री कर सकते हो, मैंने तोड़ तोड़ के कर दिया है तो नेट एंट्री कर सकते हो, ठीक है।
बताइए कोई दिक्कत इसमें? अगली एंट्री पढ़ते हैं, चलो। किसी को दिक्कत है तो पूछ सकते हो आप। कहता है preference share are convert into six percent fifteen percent. कहता है प्रेफरेंस शेयर जो भी है, ये क्या हुआ, preference share are converted from six percent to fifteen percent, यानी उसके रेट को बदल दिया गया, but revalued in the manner in which total return, ध्यान देना, total return of them unaffected, उसका जो रिटर्न है वो अनअफेक्टेड हो। आगे कहता है फोर इक्विटी शेयर उसको देंगे हम, फोर इक्विटी शेयर पांच वाला ईच ढाई रुपए पेड अप के हिसाब से देंगे, to be issue each hundred rupees arrear of preference share dividend. तो सर इस सवाल के अंदर इस लाइन में दम है, और अगर आपको याद हो तो मैं ये करा चुका हूं ऑलरेडी, लेकिन डिबेंचर में हुआ था ये। मैं यहां से यहां तक पढ़ता हूं। कहता है प्रेफरेंस शेयर को सिक्स परसेंट को हम कन्वर्ट कर देंगे पंद्रह परसेंट में, लेकिन बट री आपका वैल्यूड इस मैनर में होगा in which total return of them unaffected, यानी बोला गया पहले आपको कितने परसेंट था, छह परसेंट था, और कितने रुपए थे पहले प्रेफरेंस शेयर के हमारे छह परसेंट के देखे जाए तो चार सौ लाख। अगर मैं आपसे पूछूं पहले प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड कितना मिला करता था, कौन बच्चा बताएगा फटाफट कमेंट में बताओ प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड कितना मिला था, कितना मिला करता था प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, फटाफट बता दो। पहले प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड कितना मिला करता था? सिंपल सी बात, छह परसेंट आपको चार सौ लाख पे मिलेगा, यानी पहले चौबीस लाख मिला करता था। पहले कितना मिला करता था हमारा? चौबीस लाख। तो बड़ी सीधी सी बात है, कहता है भैया अब जो हम आपके नंबर प्रेफरेंस शेयर का रेट बढ़ा रहे हैं ना, अब भी आपको चौबीस लाख ही मिलेगा, बस आपके नंबर रिड्यूस हो जाएंगे, इनकम समान रखेंगे लेकिन वैल्यू को कम कर देंगे। सीधी सी बात है। अगर मान लो मैं एक छोटा सा एग्जांपल पूछता हूं, आप बताना मुझे, ठीक है ना, बड़ी सीधी सी बात है। मैंने कहा कि आपको दस परसेंट पहले ब्याज मिला करता था और आपने सौ रुपए आपके इन्वेस्टमेंट थे, तो आपको पहले कितना मिला करता था? दस रुपए इंटरेस्ट अमाउंट मिला करता था, या आपका जो डिविडेंड अमाउंट दस रुपए था, ठीक है। अब हुआ क्या, मैंने बोला कि भैया मैं ऐसा करता हूं तुम्हारा बीस परसेंट कर रहा हूं, आप बताओ कि 20% आपको ब्याज मिले और आपकी इन, अभी भी आप 10 रुपए ही कमाओ तो आपको कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा? तो बोलोगे भैया हम कर देंगे 50 रुपए का, क्योंकि आपका इनकम रिटर्न बढ़ गया है तो 50 के ऊपर करेंगे तो ये 10 हो जाएगा। अगर सेम बात बोलूं कि तुम्हारा इनकम पे हम कोई अफेक्टेड नहीं दे रहे, तो आप ध्यान से देखोगे तो आपके इन्वेस्टमेंट अफेक्टेड हो गया, यानी 50 रुपए का आपका अफेक्टेड कम लग गया। सेम कंपनी बोले हम आपके साथ ऐसा करने वाले हैं कि 100 रुपए का पहले आपका था, लेकिन हम आपके इनकम को अफेक्टेड नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपके फेस वैल्यू को अफेक्टेड कर रहे हैं, तो इसका मतलब रिकंस्ट्रक्शन में हमारे कितने चले जाएंगे, 50 रुपए। एक और एग्जांपल देखो, मैंने कहा कि आपका 10% है और आपका इन्वेस्टमेंट था मान लेते हैं 1500 रुपए। अब बताइएगा मुझे, आपका 10% था, आपका इन्वेस्टमेंट कितना था 1500 रुपए, तो बताइए आपका डिविडेंड कितना मिला करता था? तो ऑब्वियस सी बात है 150, है ना, डिविडेंड कितना मिलता था 150। मैंने कहा कि आपका ना मैं 15% रेट कर रहा हूं, लेकिन आपकी इनकम 150 ही रहेगी, तो बताइए आप इन्वेस्टमेंट कितना करेंगे? तो जवाब होगा क्या सर, आप इन्वेस्टमेंट करेंगे 1000, है ना। अब 1000 कैसे आया, देखो 150 रुपए का आपका इन्वेस्टमेंट है, डिवाइडेड बाय 15 इंटू में 100, तो ये कितने आ गए 1000। ये इस तरीके से आपने 1000 का कैलकुलेशन किया। माना आपका इनकम अनअफेक्टेड है, लेकिन आपका इन्वेस्टमेंट तो कम कर दिया गया, और इन्वेस्टमेंट कितने का कम कर दिया गया, 500 रुपए का। तो यहां कंपनी का फायदा कितने का हो गया, 500 रुपए का। समझे? यही सेम लाइन आपको वहां पे बोलना चाह रहा है, जो कि थोड़ा सा ट्रिकी घुमा के किया है। और ये चीजें आपको याद अगर थोड़ा बहुत होना तो शायद आपको मैंने करवाया था, किसके अंदर करवाया था, डिबेंचर वाले क्वेश्चन में। आपके 10 ईयर में भी सवाल दे रखा है, दूसरा तीसरा क्वेश्चन दे रखा था कि डिबेंचर का सेम इंटरेस्ट रहेगा जो कि पहले था, 24% बन गया था शायद से, जहां तक मुझे थोड़ा याद है। तो कहता है प्रेफरेंस शेयर का कितना परसेंट, 6%। अब कितना बनेगा, 15%, लेकिन हमारा इनकम अनअफेक्टेड होगा। कितने थे, 400 लाख थे। तो मैं वही कहना चाह रहा हूं कि पहले आपका कितना इन्वेस्टमेंट था, यहाँ पे परसेंटेज कितना था, 6%, इन्वेस्टमेंट कितने थे, 400 लाख। तो आपका डिविडेंड कितना आया करता था बताओ, आप डिविडेंड कमाते थे 24। अब मैंने बोला आपका रेट बढ़ा के कितना करने जा रहे हैं हम, 15% करने जा रहे हैं, तो बट ऑब्वियस से 15% करेंगे तो हमारा इन्वेस्टमेंट गिर जाएगा। तो अब 15% में कितने की इन्वेस्टमेंट होगी, आपकी इंटरेस्ट तो सेम ही रहने वाला है, ये अनअफेक्टेड रहने वाला है क्वेश्चन ने कहा। तो इसको कैसे निकालेंगे, 24 लाख और इसको डिवाइड कर देंगे 15 से और इंटू 100 से, बताइए क्या आया।
कितने? 160। यानी पहले प्रेफरेंस शेयर जो आपका 400 का था अब कितने का बन जाएगा साहब? 160 का। डिफरेंस कितना आ गया हमारा? एक सौ, दो सौ चालीस का। कितने का डिफरेंस? 240। ये फायदा हो गया रिकंस्ट्रक्शन में। तो अगली जो जनरल एंट्री करेंगे वो क्या करेंगे हम, पहले 6% आपके प्रेफरेंस शेयर को खत्म करते हैं, अकाउंट डेबिट, और कितने? 400 लाख, और 2 आपको पता है कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर देने वाले हैं, 15% प्रेफरेंस शेयर देंगे आपको, और कितने का देंगे सर? आपने बताया सर 160 लाख का मिलेगा, और बाकी का, अरे ये किधर लिख दिया two, to preference share capital 15% वाला, हम्म, साफ साफ लिख दें, to fifteen percent preference share capital कितने? 160 निकल, निकला था, और 2 फायदा चलेगा रिकंस्ट्रक्शन में, रिकंस्ट्रक्शन में 240। दूसरी एंट्री डन। अभी डिविडेंड वाली बात खत्म नहीं हुई, पहले आप देख लीजिए, पढ़ लीजिए, दूसरी एंट्री में बताइए, अभी हाफ एंट्री डन हुआ है। चलिए बच्चों ने जवाब भी दे दिया था। चलिए आगे की कहानी पढ़ लेते हैं, क्या कहता है। कहता है 4 इक्विटी शेयर 5 वाला देंगे आपको, 4 इक्विटी शेयर हम कितने वाला देंगे? 5 रुपए वाला, जिसकी पेड अप वैल्यू कितनी होगी? 2.5। इशू फॉर 100 रुपीज एरियर, हर एक एरियर के बदले हम आपको 5 वाला इक्विटी शेयर 2.5 में दे देंगे प्रेफरेंशियल डिविडेंड, हर एक 100 रुपए के बदले। तो भाई साहब आपका एरियर जो रहा था वो कितने साल का एरियर रहा था? वो एरियर रहा था आपका 3 सालों का, और रेट था आपका 6%। तो अगर आप ध्यान से देखो तो एरियर ऑफ डिविडेंड अगर मैं निकालने को बोलूं पिछले 3 सालों का, तो 400 लाख का था, इसके ऊपर 6% लगा दें और 3 साल का लगा दें तो कितने हो जाएंगे सर? 72 लाख रुपए का था। अब बोला गया 100 रुपए के बदले हम आपको 4 इक्विटी शेयर देने वाले हैं, तो 100 रुपए के बदले जो आपके हैं तो डिवाइड अगर हम 100 कर दें तो हमें पता चल जाएगा, नंबर आ जाएगा, दैट इज 7.5 लाख नंबर आ गया। और हर एक के बदले कितना इक्विटी देंगे? 4। हर एक के बदले कितने इक्विटी देंगे? कहता है डिवाइड कर देंगे हम, क्या कहता है 100 रुपए का एक है, फोर, फोर इक्विटी, फोर मतलब 4 इक्विटी एवरी डिविडेंड 2.5 वाला। तो मैंने ये क्या करा सर, डिवाइड इनटू कर दिया 4, क्योंकि 100 हो गया, हर एक के बदले 4, क्या जीरो, जीरो पॉइंट टू होगा, 5 नहीं होगा, 2 होगा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 0.72, हाँ, और 4 देंगे, ये लैख में डिजिट है, ध्यान रखिएगा, 4 देंगे, 4 मिल गए, और एक की कीमत कितनी रहने वाली है? 5 रुपए। लेकिन हम 5 रुपए के नहीं देंगे आपको, पेड अप वैल्यू कितना देंगे? सिर्फ 2.5 देंगे, तो आपको तो 2.5 का ही बेनिफिट मिला ना, तो इंटू 2.5 बताइए कितने आ गए?
7.2। अब प्रेफरेंस शेयर को डिविडेंड देने थे नहीं, लेकिन डिविडेंड देने पड़ रहे हैं तो पूरा ही नुकसान है। तो यहाँ पे एंट्री क्या हो जाएगा हमारा, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट 7.2 लाख, ठीक है, reconstruction account debit to equity share capital कितने का, 7.2 लाख और 7.2 लाख। अगर मैं आपसे सवाल पूछूँ कितने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दिए, तो आपका जवाब होगा सर मैंने जो इक्विटी शेयर दिए ना वो दिए मैंने 7.2 लाख डिवाइडेड बाय कितने, 2.5, कितने आते हैं बताओ, 288,000 का हमने इसे इक्विटी शेयर दे दिया है। सर ये नंबर क्यों निकाल के दिखा रहे हो, अगर बैलेंस शीट बनाने को बोल देता तो वहाँ काम आता आपका, ठीक है ना। चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं, थर्ड पॉइंट पे। कहता है mister A hold 10% first debenture, ये फर्स्ट डिबेंचर की बात चल रही है। कहता है mister A hold 10% first debenture 160 lakh का और 10% सेकंड डिबेंचर 160 लाख रुपए का कह रहा है। और देखा जाए तो फर्स्ट डिबेंचर कितने का है, 240 का है। तो 240 की पूरे की बात नहीं कर रहा है, इसमें से 160 लाख की बात कर रहे हैं। एंड 10% सेकंड डिबेंचर कितने का, 240। अब इस 400 में से भी किसकी बात कर रहा है, ये 240 का। ही ऑल्सो क्रेडिट 40 लाख, ही ऑल्सो क्रेडिटर 40 लाख। जो ए है उसके पास तीन चीजें हैं, क्रेडिटर भी है, फर्स्ट डिबेंचर भी है, सेकंड डिबेंचर भी है। क्रेडिटर भी देखो तो 660 में से सिर्फ कितना है, 40 lakh. A is to cancel, A is to cancel 240 lakh of his total debt, जितना भी कर्जा दे रखा था उस पर 240 खत्म कर देगा, और टू पे 40 लाख रुपए कंपनी, और उसे 40 लाख रुपए कंपनी पेमेंट भी करेगा नगद में। To renew new debenture 12% the balance amount, और बैलेंस अमाउंट का डिबेंचर भी देगा। सर क्या कहना चाह रहा है ये, इसके पास तीन चीजें हैं समझिए, एक इसके पास फर्स्ट डिबेंचर है, एक इसके पास सेकंड डिबेंचर है, और इसके पास एक क्रेडिटर है। सर ये कितने का है हमारा, 160 लाख का। सर दूसरा ये कितने का है और क्रेडिटर कितने का है, तो आप ध्यान से देखेंगे तो कितने का हो गया हमारा। पहले ये समझिए कि हमारा ए से लेन देन 440 लाख का था। अब ए से जो टोटल लेन देन हमारा 440 लाख का था, यानी टोटल लेन देन कितने का था सर, 440 लाख का। 440 लाख में बोल रहा है कि भैया मैं ना एक काम करता हूं, 240 लाख तो मैं वेव ऑफ कर कैंसिल कर देता हूं, नहीं चाहिए मुझे 240, यानी इसके 240 लाख रुपए तो हम नहीं लेने को तैयार है। कहां कह रहा है सर लाइन, देखिए मैं दोबारा मिटा के पढ़ देता हूं।
कहता है mister A hold ten percent debenture 160 lakh और ये 240 लाख और ये 60, टोटल जो भी आ गया 440। ए बोलता है मैं 240 लाख का अपना डेप्ट कर्जा खत्म करना चाहता हूं और 40 लाख मुझे पे कर दो बैलेंस के बदले। तो भैया ये खत्म कर रहा है, बाकी कितने बच गए इसके? 200 लाख। अब देखिए कहता है एंड टू पे 40 लाख रुपए of company and receive new debenture for the balance amount. बोल रहे हैं कि 40 लाख ये तो कैंसिल करा और बाकी इसमें से हम आपको कैश भी देंगे बैलेंस में से। कितना दे देंगे? 40 लाख। तो 160 का जो बच गया ना, इसका हम फिर से आपको क्या कर देंगे, न्यू डिबेंचर दे देंगे। तो देखा जाए अल्टीमेटली कंपनी को बेनिफिट की बात करें तो सिर्फ कैंसिल तो यही वाला पार्ट हुआ ना, कौन से वाला? ये वाला, ये वाला पार्ट कैंसिल हुआ। तो एंट्री क्या करेंगे, सारे डिबेंचर को करेंगे हम डेबिट पहले, यानी पहले 10% डिबेंचर फर्स्ट डिबेंचर, फिर 10% सेकंड डिबेंचर, फिर क्रेडिटर, ये था हमारा 160, 240 और 40। बदले में हम क्या कर रहे हैं, आपको कैश पेमेंट कर रहे हैं। कितना पेमेंट कर रहे हैं कैश? 40 का। और बदले में क्या दे रहे हैं हम आपको, डिबेंचर, 12% डिबेंचर दे रहे हैं। कितने का? 160 का। और बाकी का फायदा हो गया टू रिकंस्ट्रक्शन। इस एंट्री को तोड़ के भी किया जा सकता है, मैंने कंबाइन कर दिया। पांचवी एंट्री कहता है trade creditor other than A and B. तो भैया ए का क्रेडिटर छोड़ दो और बी का छोड़ दो। तो पहले ये पता करो बी का कितना ट्रेड क्रेडिटर है। Are given option to either accept. अच्छा इसमें बी अभी रह गया, अभी फर्स्ट वाला एडजस्टमेंट खत्म नहीं हुआ, यहां तक कहानी खत्म। अब बी की बात शुरू। कहता है B hold remaining 10% first debenture. Okay, यानी सर 240 में 160 उसके पास था, बाकी बी के पास था first debenture, and 10% second debenture उसके पास ही है। ऑल्सो क्रेडिटर 20 लाख का है। बी बोलता है मैं कैंसिल कर दूंगा 120 लाख रुपए हिज टोटल डेप्ट, एंड मैं बोलता है पैसे वैसे छोड़ो मुझे नए डिबेंचर दे दो बैलेंस अमाउंट का, समझे? यानी सेम लगभग लगभग हो जाएगा। तो सबसे पहले कितने कितने के डिबेंचर हो गए, बैलेंस की बात करते हैं। तो हम डिबेंचर ले लेते हैं कितना, 240 40, 240 40। आपके पास टेन ईयर है, मुझे बताइएगा अमाउंट। पहले मैं बता कर दूं फर्स्ट डिबेंचर कितना है सर, 240। सर सेकंड डिबेंचर कितना है 400 ये था। फर्स्ट डिबेंचर का कुछ पार्ट का फैसला हो चुका है और कुछ का नहीं हुआ। फर्स्ट डिबेंचर में से ए पार्ट, ए ने कुछ अपना फैसला करवा लिया है और ए ने इसमें से कितना होल्ड किया था, 160 का, और इसमें से भी ए ने कुछ फैसला करवा लिया है और ए ने कितना होल्ड किया था, 240। तो ये वाला जो हिस्सा इसका फैसला हो चुका है, जनरल एंट्री भी हो चुका है, रफा दफा हो चुका है। अब बच गया बैलेंस। बैलेंस चेक करेंगे तो कितना आएगा, 80, और यहां बैलेंस कितना आएगा, 160। तो जो ये जो बैलेंस है ये किसके पास है पता है आपको, ये बी के पास है। तो बी के पास ये तो है और प्लस बी के पास एक और है क्रेडिटर, और क्रेडिटर कितने का है बी के पास, 20 का। तो अगर बी के पास हम टोटल चेक करें तो कितना बनता है, एक तो ये जोड़ लोगे 80 और 60 और 20, तो 260। बी के पास टोटल 260 का सामान है। 260 में से बी बोलता है कुछ पार्ट तो मैं छोड़ दूंगा, मेरे को कुछ नहीं चाहिए भाई। तो बी कितना पार्ट छोड़ने को तैयार हो जाता है, कहता है 120 मैं छोड़ दूंगा, बाकी डिबेंचर दे दो। तो ठीक है भाई बी, अगर तुम 120 छोड़ देते हो, अगर इसे कैंसिल कर रहे हो तो बाकी डिबेंचर मिल जाएंगे। कितने डिबेंचर मिलेंगे, 140 के 12% डिबेंचर मिल जाएंगे, यानी 120 का यहां फायदा हो गया। जनरल एंट्री देखिएगा, पहले फर्स्ट डिबेंचर ले लेंगे, कैंसिल करो डेबिट करो, फिर सेकंड डिबेंचर ले लोगे, कैंसिल करो डेबिट करो, फिर क्रेडिटर लोगे, कैंसिल करो डेबिट करो, और फिर क्या करोगे आप उसको क्या दे दोगे, न्यू 12% डिबेंचर दे दोगे, और फिर आपका फायदा हो गया कहाँ चला जाएगा, रिकंस्ट्रक्शन में। सर ये कितने का वापसी लिया उससे, सर ये लिया हमने कितने का, 200 नहीं 80, 160, 20 है, 20, और ये आ गया 120 नहीं 140, मैंने कंबाइन एंट्री कराई। बीइंग वगैरह हम पहले समझ चुके हैं कि कैपिटल को रिकंस्ट्रक्शन हमने किया होगा। चलिए अब कहता है remaining creditor other than A और बी। तो भाई साहब अदर देन ए और बी, क्रेडिटर 660 का था, 660 का क्रेडिटर था, क्रेडिटर कितने का, 660 का। अगर हम बात करें क्रेडिटर 660 का था, इसमें से कुछ तो ए के पास था, कुछ बी के पास था, और बाकी की बात कर रहा है, ये रिमेनिंग बच गया। अब बताओ ए के पास कितना था, बी के पास कितना था, और बी के पास 20। सर इसके पास 40 था, हिसाब हो गया, इसके पास 20 था, हिसाब हो गया, इन दोनों का तो हिसाब हो चुका है। अब बचे कितने, बचे 600। अब इसके बारे में कहता है वो कुछ कहानी, क्या कहानी कह रहा है देख लेते हैं। इसके बारे में कहता है other than B given option to either accept ढाई रुपए वाला पांच वाला इक्विटी शेयर पांच रुपए वाला इक्विटी शेयर ढाई रुपए पेड अप के हिसाब से ऑप्शन दिया जा रहा है, amount except amount due them और एक्सेप्ट 80% अमाउंट ड्यू कैश, या तो 80% कैश ले लो। भैया दो चीज बोल रहे हैं, या तो आप शेयर पूरे का ले लीजिए या 80% कैश ले लीजिए। 40% creditor except equity share where balance settle in cash. तो इसमें बोलता है 40% वाले बोलते हैं भैया मेरे को तो दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल, मुझे दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल 40%। 40% कितना होगा इसका, यानी 240 बोलते हैं मुझे दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल। और बाकी कितने बच गए, बाकी कितने बच गए, तीन सौ, तीन सौ साठ। तो 360 बोलते हैं कैश दे दो, तो मैंने बोला कैश तो पूरा नहीं मिलेगा, वो तो कितना मिलेगा आपको, 80% ही दूंगा, तो कितना बन-, मिलेगा इसे बताऊं। देखो कहता है ना लाइन में, कह रहे हैं ना कैश वाले अगर लोगे तो 80% मिलेगा आपको कैश में, 288। अब देखिए क्रेडिटर पूरे 600 lakh to equity share capital 240 lakh to cash 288 lakh और टू रिकंस्ट्रक्शन 72 लाख। मैंने कंबाइन एंट्री करा है। देखिए पांचवा एडजस्टमेंट कहता है any surplus after writing off various losses should be utilize writing off the down, write down value of plant and machinery. कहता है भैया आपके जितने भी सरप्लस वगैरह खत्म करोगे ना, उसके लिए आप प्लांट एंड मशीनरी का यूज कर लोगे। यानी आपका ये सरप्लस कितना था, 60 लाख बस। दोबारा के any surplus after writing off various losses, कोई भी सरप्लस सारे राइटिंग ऑफ वेरियस लॉसेस करने के बाद to be utilise writing down value of plant and machinery, आप इसको राइट ऑफ करने के बाद प्लांट एंड मशीनरी को राइटिंग डाउन मतलब कम कर दीजिए। सरप्लस थोड़ी है, अगर सरप्लस को डेबिट बोल दिया जाए तो वो ऑटोमेटिक लॉस ही माना जाता है हमारा। हम प्रॉफिट की तो बात ही नहीं कर रहे, वो तो मैंने पहले भी लॉस लिखा था। अगर प्रॉफिट एंड लॉस दे रखा हो सरप्लस और उसके आगे डेबिट लिख दूं, अगर मैं बोलूं मेरा सरप्लस का डेबिट बैलेंस है तो मतलब लॉस ही है, ठीक है। चलिए अब ये वाला जो लाइन बोल रहा है ना, इस लाइन को आप ऐसे नहीं कर सकते, पहले इसके लिए आपको रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाना पड़ेगा तभी पता चलेगा, तब मैं समझाता हूं। तो एक बार पहले मैं रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना देता हूं फटफट फटाफट से।
सर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट पहले बना लेते हैं, सारी जर्नल एंट्री से उठा लेते हैं कहाँ कहाँ फायदा हुआ है। पहली जर्नल एंट्री में हमारा यहाँ इक्विटी शेयर से फायदा हुआ है हजार लाख और पाँच सौ, पंद्रह सौ लाख इक्विटी शेयर से, ठीक है। तो बाय लिख देते हैं, by equity share capital, by equity share capital पंद्रह सौ लाख, ठीक है। आ जाइए, पंद्रह सौ लाख हो गया ये कंपनी डन। आगे चलते हैं और यहाँ पे हमें यहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन टू इक्विटी शेयर कितने का हो गया हमारा, नुकसान हो गया सेवन पॉइंट टू लाख का और यहाँ दो सौ चालीस लाख का फायदा है। प्रेफरेंस शेयर से हमारा दो सौ चालीस लाख का फायदा है और नुकसान सेवन पॉइंट टू लाख का है डिविडेंड से। इसको करने के बाद हमारा डिबेंचर पे दो सौ चालीस का फायदा, डिबेंचर पे दो सौ चालीस का फायदा, यानी मिस्टर ए से था ये दो सौ चालीस का फायदा, ए से हो गया फायदा। अब यहां देखा जाए तो हमारा ये बी का था, बी से फायदा एक सौ बीस का, बी से फायदा एक सौ बीस का, और बाकी का क्रेडिटर से भी फायदा है क्या, बहत्तर लाख क्रेडिटर से फायदा। और प्रॉफिट एंड लॉस को राइट ऑफ करना है, सरप्लस, सरप्लस कितने का था, साठ का, साठ का ही है ना सरप्लस, चेक करो साठ का है। अब मैं उस लाइन को समझा पाऊंगा, इसका एक बार टोटल करिए,
दो लाख सत्रह हजार दो सौ।
इक्कीस बहत्तर, इक्कीस बहत्तर टोटल चेक करिए, इक्कीस बहत्तर ही आ रहा है, ठीक है। अब इसमें से हम ये माइनस करेंगे सरप्लस और माइनस सिक्सटी, यानी यहां बैलेंसिंग फिगर बन रहा है इक्कीस जीरो चार पॉइंट एट, ठीक है। अब मैं उस लाइन को पढ़ना चाहूंगा, अब इस लाइन को पढ़ना चाहूँगा। क्या कहता है इस लाइन में? कहता है any surplus after writing off various losses, कोई भी सरप्लस और अदर कोई losses to be utilise writing off write down value of plant and machinery. कहता है कि सरप्लस को राइट ऑफ करने के बाद अगर कोई कमी पड़ती है तो प्लांट एंड मशीनरी को राइट ऑफ कर दीजिए, लेकिन प्लांट एंड मशीनरी को कितना राइट ऑफ करना है नहीं बताया। तो आप अगर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में देखेंगे तो ये पैसा कम पड़ रहा है, तो इसको मैच कर दीजिए किससे, प्लांट एंड मशीनरी बैलेंसिंग, समझे? तो यानी एक और जर्नल एंट्री हो जाएगा हमारा, सरप्लस डेबिट हो जाएगा। सरप्लस डेबिट कितने का हो जाएगा, 60 लाख। प्लांट एंड मशीनरी हमारे उसकी जगह पे क्या हो जाएगा, सॉरी सरप्लस क्रेडिट होगा, रिकंस्ट्रक्शन जा रहे हैं ना हम, तो रिकंस्ट्रक्शन डेबिट हो जाएगा, रिकंस्ट्रक्शन और टू क्या होगा, सरप्लस क्रेडिट, क्योंकि खत्म कर रहे हैं, और प्लांट एंड मशीनरी को भी खत्म कर रहे हैं। इसको 60 खत्म किया जा रहा है, इसको इक्कीस जीरो चार पॉइंट एट खत्म किया जा रहा है, तो 60 प्लस इक्कीस पॉइंट जीरो एट, सिक्सटी प्लस इक्कीस जीरो चार पॉइंट एट, इक्कीस चौंसठ रिकंस्ट्रक्शन में आ गया, इक्कीस चौंसठ पॉइंट एट। ये लास्ट एंट्री आपको करनी है। अब जाके यहाँ सवाल हमारा कंप्लीट हुआ।